ये विडियो जो है करेंट अफेर की भी उसे और कंपेटिटिव एक्जाम की भी उसे काफी इंपोर्टेंट है हाली में दिली उचनेयले दुवारा गैर कानूनी गतिविदिया अधिनियम 1967 और इसके साथ ही इस अधिनियम की धारा पंद्रों को पुना परिवासित करने के कोशिश किया गया है दरसल इससे पहले भी सरकारों के दौरा राजनितिक मतभेदों को दबाने के लिए और बदले की भावना से यूए पीय का दुरूपियो किया जाता है चूकि इस अधिनियम के में यह प्रधान किया गया है कि किसी भी अभियोजित व्यक्ति को 180 दिनों तक बीना चार्शिट फाइल किया हुए हिरासत में रखा जा सकता है आता इसका परियोग यह यूपिये का दुरूपियोग करने के लिए किया जाता है जबकि इस अधिनियम का उद्देश से जो है राच की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करना और किसी भी तरीके से आंतरिक सुरच्छा से सम्मंदित कोई गतिवी दिया है तो उसको नियंतित करना है इस अधनियम का उद्ध से यह यवी है कि इसका उद्ध से किसी भी सम्मान ने परकार के अपराद वो कवर करना नहीं है चाहे अपराद कितना ही जगन ने और गंभीर क्यों ना हो दिल्ली उच नियाले दोवारा दिया गया नियाले इसलिए भी महत्पूर्ण है कि पहली बार किसी नियाले ने यूए पी एक दुरूपियों की बात कही है जबकि भारती सम्मिधान के अनुशेद आर्टिकल 90 के तःथ भारती व्यक्तियों को या भारती नागिरी को कोई अधिकार पराप्त है कि सरकार के ने नहीं को विरूद् अलोचना कर सकते हैं हरताल कर सकते हैं या अंधोलन कर सकते हैं इस अधनियम के ताथ यह परधान किया गया है कि गिरफतार करने वा एजेंसिय जो है अभ्यूक्त के खिलाब अधिक्तम 180 दिन के अंतरगत जो है न्याले के समझ चार सीट फाइल करेगी। दूसरे परधान के अंतरगत हम कहा सकते हैं कि यह अधनियम जो है भारतियों ब्यक्तियों पे भी लागू होता है और विदेसी ब्यक्तियों पे लागू होता है चाहे किया गया क्रित्य भारत में किया गया हो या विदेसों में किया गया हो इसके आन्य परधान के अंतरगत ज जो है राजनितिक मदभेदों को दबाने के लिए या बदले की भावना सना की जाए तो साथ ही में सुप्रीम कोट या उच नयाले को भी ये सोता संग्यान लेते हुए इस तरीके के मामले में तुरंत करवाई करते हुए उचितनी इप्टारा करना चाहिए आज के लिए इतन नहीं थैंक यू